नमस्कार विवर नमबर वन स्टोरी चैनल पर आपका स्वागत है। वीडियो में आप नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें तो अए वीडियो को शुरू करते हैं। एक बार एक आदमी मचली पकड़ने गया वहां उसने पूरी तरह से। मेहंत करी हर एक तरीका आजमाया जिससे वह मचली पकड़ सके लेकिन हर तरीके में वो नाकाम्याब रहा। दिन धलने लगा और शाम हो गई। अब वो आदमी परेशान होकर ये सोचने लगा कि अब मैं अगर खाली हाथ घर जाऊंगा तो मैं और। मेरा परिवार खाएंगे क्या। चिंता करते करते उसने देखा कि वो मचली बाजार के पास ही है। वो जल्दी से मचली की दुकान पर गया और बोला मैं चार मचलियां खरीदूंगा लेकिन मेरी एक शर्त है कि आप मुझे मचलियां जिन्दा। की देंगे और मैं उन्हें खुद पकडूंगा और फिर खरीदूंगा। दुकानदार ये सुनकर हैरान रह गया कि क्या अजीब आदमी है लेकिन उसने एक बड़ी बाल्ती में पानी भर कर उसमें चार से पांच मचलियां डाल दी। आदमी ने एक एक करके चार मचलियां पकड़ी और दुकानदार से कहा ये लो इन मचलियों के पैसे। दुकानदार से अब रहा नहीं गया उसने आखिर पूछी लिया कि भाई आप कैसे हो अगर आपको मचलियां चाहिए ही थी तो आप ऐसे ही ले लेते इतना सब करने की। क्या जरूरत ये सुनकर उस आदमी ने कहा कि तुम समझे नहीं अब जब मैं घर जाऊंगा तब मेरा परिवार मुझसे ये सवाल जरूर पूछेगा कि आपने कितनी मचलियां पकड़ी तब मैं उनसे ये कह पाऊंगा कि मैंने चार मचलियां पकड़ी है। तब मुझे कोई दुख भी नहीं होगा कि मैंने कोई जूट बोला क्योंकि ये मचलियां सच में मैंने पकड़ी है, अब मैं जब कल मचलियां पकड़ने जाऊंगा तो यह सोच कर जाऊंगा कि आज मैं नाकाम्याब नहीं होंगा सीख जिन्दगी में आपको। असफलता कई बार मिलेगी, लेकिन असफलता में कहीं न कहीं सफल होने का रास्ता भी होगा, अब यह आप पर निर्भर करता है कि आप असफल होकर ही दुखी रहना चाहते हो या फ्र सफलता का रास्ता ढूंड कर खुश होना चाहते हो अगर आपको। मोटिवेशनल स्टोरी इन हिंदी पसंद है तो आप हमारी नमबर वन स्टोरी चैनल को सब्सक्राइब जूर करे धन्यवाद